हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, रोज की तरह आज भी उपस्थित हूँ आपके अपने channel GSA online GK quiz पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज का टॉपिक है उत्तर प्रदेश, यानी कि उत्तर प्रदेश से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस आते हैं कंपटीशन में, सारे आज इसी वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उत्तर प्रदेश राजधानी है यहाँ की लखनऊ, जो कि 1921 से स्वीकृत है। और उत्तर प्रदेश की राजधानी जो लखनऊ है वो प्रशासनिक राजधानी है उत्तर प्रदेश की। और न्यायिक राजधानी की बात की जाए तो वो इलाहाबाद है। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश की न्यायिक राजधानी है। न्यायिक राजधानी क्यों कहा जाता है? क्योंकि उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट जो है एससी, वो इलाहाबाद में ही है। और इसका पूर्व नाम की बात की जाए तो संयुक्त प्रांत, जिसे यूनाइटेड प्रोविनेंस के नाम से जाना जाता था। बात की जाए अगर स्थापना की तो 24 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना दिवस है और 24 जनवरी को प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाया जाता है। राजकीय भाषा की बात की जाए तो हिंदी यहाँ की मुख्य भाषा थी, लेकिन कुछ समय पहले ही दूसरी राजभाषा बनाया गया है, इसको राजकीय भाषा उर्दू बनाया गया है। राजकीय पशु की बात की जाए तो बारहसिंघा यहाँ का राजकीय पशु है। राजकीय पक्षी की बात की जाए सारस या क्रौंच जो है यहाँ का राजकीय पक्षी है। और भारत की बात की जाए तो मोर, मोर जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। और वैसे राजकीय पक्षी उत्तर प्रदेश का जो है सारस या क्रौंच है। राजकीय वृक्ष की बात की जाए तो अशोक है। अशोक जो है हमारे उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है। और राष्ट्रीय वृक्ष की बात की जाए यानी कि भारत के राष्ट्रीय वृक्ष की बात की जाए तो बरगद है भारत का राष्ट्रीय वृक्ष, क्योंकि दोनों में से कभी ना कभी कुछ ना कुछ पूछ सकता है। राजकीय पुष्प की बात की जाए तो पलाश, पलाश जो होता है वो ढाक जिसका पत्तल बनता है, दोना पत्तल बनता है जिसके पत्ते का, उसे पलाश बोलते हैं, ढाक जिसे बोला जाता है। ये जनवरी 2011 से इसे स्वीकृत किया गया है। राजकीय चिन्ह की बात की जाए तो एक वृत्त, वृत्त ऐसे होता है, उसमें दो मछली होती है, इस किनारे पे दो मछली बनी होती हैं और एक तीर और धनुष, धनुष यहाँ पे बना होता है और एक तीर बना होता है, जो कि चिन्ह जो है 1938 से स्वीकृत है। विधानमंडल की बात की जाए तो यहाँ पे द्विसदनात्मक है, यानी कि दो सदन है, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा सदस्यों की बात की जाए तो 403 प्लस वन यानी कि 404 सीट यहाँ पे उत्तर प्रदेश में है, जो कि भारत में सबसे अधिक है। किसी भी राज्य में विधानसभा सीट भारत में सबसे अधिक उत्तर प्रदेश की ही है। यहाँ पे वन क्यों कहा गया? क्योंकि एक सीट होता है एंग्लो इंडियन। एंग्लो इंडियन वो होता है जिसके माता-पिता में से कोई एक विदेशी हो और उसका जन्म भारत में ही हुआ हो।
उसे एंग्लो इंडियन कहते हैं। विधानसभा की बात आई है तो विधानसभा में सर्वाधिक सीट जो है इलाहाबाद में है। इलाहाबाद में पूरे बारह सीट हैं, जो कि पूरे उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक इसी जिले में है। विधानसभा परिषद की बात की जाए, विधान परिषद सदस्यों की बात की जाए तो निन्यानवे प्लस वन यानी कि यहाँ भी एक एंग्लो इंडियन सीट रिजर्व होता है। लोकसभा सदस्यों की बात की जाए तो पूरे भारत में सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में ही सीटें हैं, अस्सी सीटें, इससे अधिक किसी अन्य राज्यों में नहीं है। राज्यसभा सदस्यों की बात की जाए तो इकतीस सीट जो है यहाँ पे राज्यसभा की है उत्तर प्रदेश में, जो कि भारत में सबसे अधिक किसी राज्य की है तो उत्तर प्रदेश की ही है। उच्च न्यायालय की बात की जाए तो इलाहाबाद यहाँ का उच्च न्यायालय है। और खंडपीठ की बात की जाए तो इसकी एक खंडपीठ यानी कि एक शाखा जो है वो लखनऊ में भी है। संभागों की बात की जाए यानी कि मंडल की बात की जाए तो पूरा अट्ठारह मंडल है समूचे उत्तर प्रदेश में। जिलों की संख्या जो है यहाँ सबसे ज़्यादा है, पचहत्तर है, जो कि पूरे भारत में सबसे अधिक ज़िले यहीं पर ही हैं। सबसे बड़े ज़िले की बात की जाए तो लखीमपुर खीरी यहाँ का सबसे बड़ा ज़िला है, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े की बात की जाए तो इलाहाबाद जो है यहाँ पे सबसे बड़ा है। और सबसे छोटा की बात की जाए, सबसे छोटे ज़िले की बात की जाए तो भदोही, जिसे संत रविदास नगर भी कहा जाता है, वो उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला की बात आती है तो महोबा जो है यहाँ का सबसे छोटा जिला है। तहसीलों की संख्या की बात की जाए तो तीन सौ उनचास उत्तर प्रदेश में तहसील हैं। और ब्लॉकों की संख्या की बात की जाए तो आठ सौ बाईस यहाँ पे ब्लॉक हैं। नगर निगम की बात की जाए तो सत्रह जो है नगर निगम है यहाँ पे। और नवीन यानी कि जो नया अभी बना है वो शाहजहाँपुर नगर निगम बना है, जो कि दो हज़ार अट्ठारह में, इसको लेकर सत्रह नगर निगम है। जिला पंचायत की बात की जाए तो पचहत्तर यहाँ पे जिला पंचायत है, क्योंकि जिले पचहत्तर हैं तो जिला पंचायत की बात आएगी तो पचहत्तर जिले हैं तो जिला पंचायत भी पचहत्तर होगा। मुख्यमंत्री की बात की जाए तो आदित्यनाथ योगी जो हैं यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, जो कि दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस तक रहेंगे। राज्यपाल की बात की जाए तो आनंदीबेन पटेल यहाँ की राज्यपाल हैं। आनंदीबेन पटेल के बारे में पूछा जाता है तो ये गुजरात की पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। प्रथम मुख्यमंत्री की बात की जाए तो पंडित गोविंद वल्लभ पंत जो हैं उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। और प्रथम राज्यपाल की बात की जाए तो श्रीमती सरोजिनी नायडू जो हैं उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्य राज्यपाल थीं। प्रथम विधानसभा का गठन की बात की जाए तो 8 मार्च उन्नीस सौ बावन को प्रथम विधानसभा का गठन किया गया था। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष की बात की जाए तो राजऋषि पुरुषोत्तम दास टंडन जो हैं यहाँ के पहले विधानसभा अध्यक्ष थे। अब बात आती है विधान परिषद सभापति की, जो सबसे पहले थे वो चंद्रभान थे। प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात की जाए तो न्यायमूर्ति कमलाकांत वर्मा जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट की प्रथम मुख्य न्यायाधीश थी।
प्रथम महिला मुख्यमंत्री की बात की जाए तो श्रीमती सुचेता कृपलानी जो हैं उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। और दलित महिला मुख्यमंत्री की बात की जाए जो प्रथम सबसे पहले बनी थी वो सुश्री मायावती जी जो हैं प्रथम दलित महिला मुख्यमंत्री बनी थी। प्रथम लोकायुक्त की बात की जाए तो विशंभर दयाल जो है यहाँ के प्रथम लोकायुक्त थे। और प्रथम विश्वविद्यालय की बात की जाए तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय हमारे उत्तर प्रदेश का सबसे प्रथम विश्वविद्यालय है, जो कि अट्ठारह सौ सत्तासी में इसकी स्थापना हुई थी। अब यहाँ पे ऑप्शन आता है उत्तर प्रदेश भारत की जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है, जो कि हमने पहले ही बताया कि पूरे भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य की बात अगर आएगी तो उत्तर प्रदेश है। लेकिन अगर क्षेत्रफल की बात आती है तो वहाँ पे आपको ऑप्शन में राजस्थान दिया रहेगा, वो लगाना पड़ेगा कि राजस्थान जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या में तो उत्तर प्रदेश है। और लखनऊ जो है उत्तर प्रदेश की प्रशासनिक राजधानी, जो कि हमने पहले ही बताया, और इलाहाबाद जो है न्यायिक राजधानी। अक्सर इसी में असमंजस हो जाता है कि राजधानी है तो लोग लखनऊ ही लगा देते हैं, लेकिन न्यायिक अगर बात होगी तो इलाहाबाद होगी और प्रशासनिक बात होगी तो लखनऊ लगाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण नगर जो है आगरा है, मथुरा है, अलीगढ़ है, अयोध्या, बरेली, मेरठ, वाराणसी, गोरखपुर, गाजियाबाद, मुरादाबाद, सहारनपुर, फैजाबाद और कानपुर आदि हैं। हमारे राज्य के पूछा जाता है सबसे पड़ोसी देश कौन, पड़ोसी राज्य कौन से हैं, तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार है। और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। पूछा जाता है तो कितने राज्यों से उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है, तो आठ राज्यों से लगती है और एक राज्य जो है मतलब एक केंद्र शासित प्रदेश यानी कि एट प्लस वन करके ऑप्शन आता है। उत्तर प्रदेश के पूर्वोत्तर दिशा में नेपाल देश है। देखिए उत्तर प्रदेश का जो एक मात्र है मतलब उसका किस देश से सीमा लगती है तो नेपाल से लगती है। कभी-कभी आता है, चार ऑप्शन दिया रहेगा, उसमें दिया रहेगा कि इसमें से किस राज्य की सीमा किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगती है, तो उत्तर प्रदेश रहेगा। और क्षेत्रफल की बात की जाए तो दो लाख तिरालीस हज़ार दो सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है। सात नौ नौ नवंबर सन दो हज़ार को इस, इसमें से एक छोटा सा भाग अलग करके उत्तरांचल एक राज्य बनाया, जो कि वर्तमान में उसका नाम उत्तराखंड है। और उत्तर प्रदेश का प्रथम, उत्तर प्रदेश जो है भारत का प्रथम राज्य है जहां कोई पहली महिला मुख्यमंत्री नियुक्त की गई थी। सुचेता कृपलानी इस प्रदेश की ही नहीं पूरे भारत में किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री बनने वाली प्रथम महिला थी। राज्य की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार जो है कृषि है, मतलब उत्तर प्रदेश का जो अर्थव्यवस्था है उसका मुख्य आधार कृषि है, जो चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा, जौ और गन्ना यहाँ की क्या है, मुख्य फसलें हैं। गन्ना जो पूछा जाता है कि पूरे भारत में सबसे अधिक गन्ना जो है उत्तर प्रदेश में ही है। आशा करते हैं फ्रेंड्स कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, लगा होगा और आपको पूरे उत्तर प्रदेश की जानकारी इस वीडियो में मिली होगी। जो भी नहीं मिला होगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं अपनी अगली वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तब तक आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर एंड कमेंट्स कीजिए। धन्यवाद।